इंडियन रेलवे अपना आजादी के 75 अमरत मौसब पर आइकोनिक वीक मना रहा है इस कड़ी में समस्तिपूर रेलमंडल ने महात्मा गांदी के चमपारान सत्यगरे पर एक स्पेशल ट्रेन चलाने का नेड़ने लिया है इस ट्रेन को 23 जुलाई को मुजफरपूर स्टेशन से सुबह साथ बज़े हरी जंडी दिखा कर बापूधा मोतिहारी के लिए रवाना किया गया इसी को याद करते हुए समस्तिपूर रेलमंडल ने एक स्पेशल ट्रेन चलाने का नेड़ने लिया इस ट्रेन को अनोकी अंद़ाज में सजाये गया है महात्मा गांदी के चंपारण सत्यग्रेश से जुड़ी तस्वीरों के माध्यम से ट्रेन के अंदर यादों को ताज़ करने की कोशिश की जाएगी। ट्रेन में महात्मा गांदी के स्लोगन आदी को भी लगाये गया है। खास बात ये भी है कि ट्रेन के बाहरी हिस्से को तुरंगे का खूबसूरत रूप दिया गया है। बता दें कि समस्तिपूर रेलमंडल ने अमरित महसब के समापन के दिन महात्मा गांदी के चमपारान सत्यग्रे की यादों से जूली ट्रेन को मुझफर पूर स्टेशन से साथ बजे बापूदाम मोतिहारी स्टेशन के लिए रवाना करने का फैसला लिया। ये ट्रेन नौ बजे के करीब मोतिहारी स्टेशन पहुँच गई जिसके बाद प्रदर्शनी के रूप में 45 मिनट तक रखी। मोतिहारी स्टेशन पर इस कारकरम को स्वल बनाने के लिए एक भब्ब कारकरम का आयोजन किया गया। बतादें कि आजादी के सुतंता संग्राम में महात्मा गांदी का चमपारण सट्यक रे एक महत्वपूर्स्थान था जो समस्तिपूर रेलमंडल के मूतिहारी स्टेशन से जुड़ा था। महात्मा गांदी 10 अपरेल 1917 को बिहार आये थे। पटना से बापू अगले दिन मुजफर पूर पहुँचे थे। यहीं पर डॉक्टर राजिन प्रिसार से उनकी पहली मुलाकात होई थी। महात्मा गांदी ने कमिशनर से जादत नहीं मिलने के बाप यूद भी ट्रेन से 15 अपरेल 1917 को चमपारण की धरती पर कदम रखा। यहां किसानों का भरपूर सायोग मिला और अहिंसक तरीके से लड़ाई लड़ी गे। इसलिए आजादी के अमरत मौसब में चमपारण के मूतिहरी स्टेशन का काफी महत्व है। अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें।